हाय एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि chronic kidney disease और रीनल फेलियर के पेशेंट्स की जिल्द और बालों के कौन-कौन से मसाइल हो सकते हैं। जो सबसे पहला मसला हम डिस्कस करने वाले हैं वो है रैशेस का। रैशेस कुछ इस तरह से होंगी कि छोटे-छोटे बम्प्स बन जाएंगे जो बहुत ज़्यादा इची होंगे। जब आप उनकी इचिंग करेंगी तो वहाँ से वो जगह स्वेल हो जाएगी। सेकंड जो हमारे पास है सिम्टम वो है प्रूराइटिस का। ये, इस, ये दिया गया जो आपके पास इमेज है इसके अंदर देखें जिस फीमेल की पूरी बैक आपको नजर आ रही है, कुछ इचिंग के बाद इस तरीके से एलर्जिक रिएक्शन हो जाएगा स्किन के ऊपर। उसके बाद जो थर्ड हमारे पास सिम्टम है वो ब्लिस्टर्स बनना है। अ, जो रीनल फेलियर या chronic kidney disease के पेशेंट्स हैं उनके फेस के ऊपर और उनके हाथों और पाँव के ऊपर ये पानी के छोटे-छोटे छाले बन सकते हैं। वो इस वजह से क्योंकि बॉडी के अंदर जो है फ्लूइड रिटेंशन हो रही है, ठीक है, पानी के लेवल्स बॉडी के अंदर या फ्लूइड के लेवल बॉडी के अंदर ज़्यादा हैं, क्योंकि kidney का जो, अ, एक फंक्शन ये भी है कि वो फ्लूइड लेवल जो है बॉडी का वो मेंटेन करती है फिल्ट्रेशन के प्रोसेस के थ्रू। जब kidney अपना प्रॉपर फंक्शन परफॉर्म नहीं करेगी तो बॉडी में फ्लूइड रिटेन करने लगेगा जो छालों की शक्ल में हाथों पे, पाँव पे या फेस पे आ सकता है। जो हमारे पास फोर्थ सिम्टम है वो ये है कि कैल्शियम के डिपॉजिट्स होना शुरू हो जाते हैं स्किन के नीचे और जोड़ों के अंदर। और समटाइम इस तरह से होता है कि स्किन और जोड़ों के अंदर तो वो होते हैं, वो आपकी फिंगर टिप के ऊपर भी रिवील होने लगते हैं। जो हमारे पास फिफ्थ सिम्टम है वो स्वेलिंग का है, एडिमा का या स्वेलिंग का। स्वेलिंग होने लगती है क्योंकि kidney जो आपकी बॉडी से फ्लश, फ्लश आउट करती है टॉक्सिन को और हार्मफुल मटेरियल्स को आपकी बॉडी से निकालती है, लेकिन जब वो अपना फंक्शन परफॉर्म नहीं करती तो वो हार्मफुल मटेरियल और टॉक्सिन आपकी बॉडी के अंदर रिटेन करने लगते हैं, जिसकी वजह से आपके होंठों पे, आपके चेहरे पे, आपकी आईज के ऊपर या नीचे के हिस्से में, आपके पैरों पे, आपके हाथ टांगों पे कहीं पे भी स्वेलिंग हो सकती है और एडिमा भी हो सकता है। नेक्स्ट जो हमारे पास सिम्टम है वो है जीरोसिस का। जीरोसिस बेसिकली क्या है? जीरोसिस के अंदर स्किन जो है वो अपीयर होती है बहुत ज़्यादा ड्राई, रफ और शाइनी स्किन बनना शुरू हो जाती है। और ये uh, जो है इसका कोई मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इतना नोन तो नहीं है, लेकिन इसके अंदर डिहाइड्रेशन हो जाती है स्ट्रेटम कॉर्नियम की, या फिर एबनॉर्मल एक्राइन जो वो ग्लैंड का फंक्शन हो जाता है और सीबम प्रोडक्शन जो है आपके वो कम हो जाती है आपके ग्लैंड की एट्रोफी होने की वजह से। आसान लफ्ज़ों में स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, थोड़ी थोड़ी फ्लेकी हो जाती है और शाइनी हो जाती है। और इसको आप क्योर किस तरीके से कर सकते हैं? आप ऐसी क्रीम्स यूज़ करें जिसके अंदर फाइव टू टेन परसेंट यूरिया का कंटेंट हो, ऐसी मॉइस्चराइजिंग क्रीम। एक्वायर्ड इक्थियोसिस, ये जो है ये जीरोसिस से ही रिलेटेड है। जीरोसिस की थोड़ी uh, कोई डिफरेंट फॉर्म है। इसके अंदर भी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है और उसके छोटे-छोटे पैचेस बनना शुरू हो जाते हैं। और इसका एक ही इलाज है कि आप स्किन को हाइड्रेट रखें, अपने हाइड्रेशन लेवल जैसे कि आप पानी पिएं दो से ढाई लीटर, उसके बाद मॉइस्चराइजर कोई अच्छा थिक वाला मॉइस्चराइजर अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करें तो ये कंडीशन हो जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो पिगमेंट्री अल्ट्रेशन हो जाती हैं। Chronic kidney disease के अंदर बेसिकली समटाइम एनीमिया हो जाता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो जाता है, जिसकी वजह से uh, वो यूरोक्रोम या कैरोटेनॉइड डेपोजिशन होना शुरू हो जाती है स्किन के अंदर। और इस तरह से होती है कि आपके मेलानिन का जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो गया है और वो इंक्रीज हुआ है उसके जो मेलानिन के आपके बीटा मेलानोसाइट्स हैं वो जो है ना उनका प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ है, जिसकी वजह से आपकी स्किन पेल नज़र आती है, ग्रे नज़र आती है। और इसका इलाज जो है जनाब आपको आयरन के सप्लीमेंट लेने हैं या आपको कोई सनस्क्रीन वगैरह अप्लाई करना है। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो पपरा है, जिसके अंदर इस तरीके से होता है कि क्वालिटेटिव जो है वो प्लेटलेट का डिसफंक्शन हो जाता है यूरीमिया की वजह से, ठीक है। और इसका ये समटाइम जो पेशेंट डायलिसिस पे हैं या फिर जिनके एस्ट्रोजन के लेवल कम हो गए हैं, अंदर ये इश्यू हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास जो वो एक सिम्टम है जनाब के नेल की जो फिजियोलॉजी है वो चेंज होने लगती है। नेल बेड कुछ इस तरह से आपका नजर आएगा कि ऊपर का पोर्शन आपको सबसे ऊपर जो नेल वाला पोर्शन है वो वाइट होगा, उसके नीचे समटाइम ब्राउन या समटाइम थोड़ा सा रेडिश सा आपको नजर आएगा, नेल ब्रिटल हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। और ये किस वजह से होता है? ये यूरीमिया के पेशेंट के अंदर होता है। मोस्टली फोर्टी परसेंट जो पेशेंट्स होते हैं यूरीमिया के उनके अंदर ये होता है। और नेल बेड जो है कुछ इस तरह से नज़र आता है। इसको इम्प्रूव करने का एक तरीका है क्योंकि जो जब रीनल ट्रांसप्लांट हो जाता है और सक्सेसफुल हो जाता है तो ग्रेजुअली जो है ये कंडीशन इम्प्रूव हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास म्यूकोजल चेंजेस हैं कि मुंह के अंदर किस तरह से चेंजेस आती हैं। मुंह के अंदर चेंजेस आने की जो वजह होती हैं वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हो सकती हैं और फंगल इन्फेक्शन हो सकता है जिसको हम कैंडिडियासिस कहते हैं। और अगर कोई बंदा अपने दांत वगैरह सही तरीके से साफ नहीं करता, पुअर हाइजीन की हैबिट्स हैं उसकी, या स्मोकिंग करता है या अल्कोहल पीता है या स्पाइसी फूड खाता है या पानी की प्रॉपर कंसंट्रेशन नहीं लेता और मुंह के जो अंदर से स्मेल आती रहती है और उसको क्लीन नहीं किया जाता, तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर इस तरीके की कंडीशन बन जाती है कि आपकी जो टंग है उसके ऊपर येलो कलर की कोटिंग हो जाएगी, ठीक है, और टीथ जो हैं उनके ऊपर निशान छोटे छोटे बन जाएंगे और उसकी वजह से आपके मसूड़े जो हैं वो भी गलना सड़ना शुरू हो जाते हैं और या ज़ुबान जो है वो गल जाती है या उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है ना उसमें कट लग जाते हैं। और ये किस तरीके से हो सकता है? ये इस तरीके से ठीक हो सकता है कि आप अपनी हाइजीन हैबिट्स जो हैं, ओरल हाइजीन हैबिट्स जो हैं उनको इम्प्रूव करें, पानी प्रॉपरली लें, अपनी जो फंगल इन्फेक्शन के लिए कुछ मेडिसिन वगैरह हैं वो लें। नेक्स्ट जो हमारे पास कंडीशन है वो है जनाब हेयर की फिजियोलॉजी की चेंजेस, ठीक है। ये क्यों होती हैं? ये इस तरीके से होती हैं क्योंकि सीबम का जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, ठीक है। एनीमिया की वजह से एक तो हेयर लॉस होना शुरू हो जाता है और स्ट्रेस की वजह से जो है वो क्या होता है कि एलोपेशिया टाइप आपको बाल्डनेस बालों के अंदर नज़र आती है। बाल क्लस्टर्स में होते हैं, कहीं कहीं पे बाल होते हैं, कहीं कहीं पे बिल्कुल नहीं होते और कहीं कहीं पे बाल बहुत ज़्यादा बारीक होते हैं। तो इसको इम्प्रूव करने का तरीका यह है कि सेल्फ केयर करें, अपने सप्लीमेंट्स वगैरह लें, अपने बालों में ऑयलिंग करें और अपनी स्कैल्प की जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करें। तो ये तमाम के तमाम वो सिम्टम्स हैं जो कि chronic kidney disease के या रीनल फेलियर के पेशेंट्स के अंदर नज़र आते हैं, उनकी स्किन के अंदर और उनके बालों के अंदर और उनके माउथ के अंदर।